तो दोस्तों, अस्त्र मिसाइल अब बनने जा रहा है Indian Air Force का सबसे प्राइमरी हथियार और इसके साथ साथ Indian Air Force का रुतबे को भी बढ़ाने का ज़िम्मेदारी अब अस्त्र मिसाइल के हाथ में है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ, इंडिया ही इस रीजन का पहला वो देश था जिसके पास beyond visual range air to air capability था। इवन इस कैपेबिलिटी के द्वारा 1999 के कारगिल के लड़ाई के दरमियान ही पाकिस्तानी एयरफोर्स को कोई भी कार्रवाई करने से रोका गया था। दोस्तों, उन्नीस सौ निन्यानवे के दरमियान इंडिया के पास जो beyond visual range air to air missile था, उसका रेंज Pakistan के एफ़ सिक्सटीन के राडार रेंज के तुलना में भी ज़्यादा था। इवन इन मिसाइलों के बदौलत Indian Air Force के MiG-29 एयरक्राफ्टों ने पाकिस्तानी एयरफोर्स के एफ़ सिक्सटीन को Pakistan के एयर स्पेस के अंदर ही आसानी से राडार लॉक कर लेता था। पर दोस्तों, दिन बीतने के साथ साथ रशिया से Indian Air Force के लिए खरीदा हुआ R-77 missile कमज़ोर पड़ता गया और इसका कैपेबिलिटी घटता गया। और दोस्तों, इस कैपेबिलिटी को फिर से पहले के जैसे ही आधुनिक बनाने के लिए इंडिया के अस्त्र मिसाइल को अब एक एक करके Indian Air Force के हर एक फाइटर एयरक्राफ्टों में शामिल किया जाएगा। ऑलरेडी अस्त्र मिसाइलों को Sukhoi-30MKI में टेस्ट किया जा चुका है और इसे Sukhoi-30MKI में इंटीग्रेट करने का काम भी किया जा रहा है। और अब सुनने को यह भी आ रहा है कि Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में अस्त्र मार्क वन को ही primary beyond visual range air to air missile के हिसाब से इस्तेमाल किया जाएगा और इसका तैयारी इसी साल के शुरुआती कुछ महीनों में किया जा सकता है। मतलब अस्त्र मिसाइल के तेजस एयरक्राफ्टों का पहला ट्रायल आने वाले कुछ महीनों के अंदर संभव है, जबकि Indian Air Force के बाकी फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब Mirage-2000 और MiG-29 जैसे एयरक्राफ्टों में भी अस्त्र मिसाइलों को लगाए जाने का तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, खाली ये अस्त्र मार्क वन नहीं, बल्कि इंडिया अपने beyond visual range air to air capability को और मज़बूत करने के लिए अस्त्र मिसाइल के कुछ अन्य वर्जन के ऊपर भी काम कर रहा है, जिनमें अस्त्र आईआर मतलब इंफ्रारेड गाइडेड मिसाइल जिसका रेंज करीबन 80 किलोमीटर होगा, जबकि अस्त्र मार्क टू जिसका रेंज करीबन 160 किलोमीटर और अस्त्र मार्क थ्री जिसका रेंज करीबन साढ़े तीन सौ किलोमीटर उसके ऊपर भी काम किया जा रहा है। दोस्तों, अस्त्र मार्क वन को लेकर आपको बता दूँ कि इसका रेंज करीबन 80 से 110 किलोमीटर है और यह 20 किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड तक दुश्मन का पीछा कर सकता है। इसका रफ्तार करीबन मार्क 4.5 है, मतलब ये किसी भी दुश्मन के फाइटर एयरक्राफ्ट को आसानी से सामने से या पीछे से चेस करते हुए ध्वस्त कर सकता है। और दोस्तों, अस्त्र मार्क टू और मार्क थ्री के लिए अलग अलग इंजनों के ऊपर भी काम किया जा रहा है, जिनमें सुनने को यह भी आया है कि मार्क टू में liquid fuel ramjet, solid fuel ramjet और dual pulse solid rocket motor का इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि अस्त्र मार्क थ्री के लिए एक नया टेक्नोलॉजी के इंजन के ऊपर काम किया जा रहा है, जिसे सॉलिड फ्यूल डॉक्टेड रैमजेट कहा जाता है। दोस्तों, इस तरीके के रैमजेट मीटियोर मिसाइल में इस्तेमाल हो रहा है, जो दुनिया के सबसे खतरनाक तरीन beyond visual range air to air missile है। अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को Indian Air Force के हर एक फाइटर एयरक्राफ्टों में शामिल करने के लिए ऑलरेडी कुछ मिसाइलों का ऑर्डर भी प्लेस किया जा चुका है, जिनमें करीबन 248 ऐसा मिसाइल पहले फ़ेज़ में खरीदा जाएगा, जो Indian Air Force के साथ साथ नेवी के फाइटर एयरक्राफ्टों में इक्विप्ड किया जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।